जी नमस्कार स्टुडेंट आपका स्वागत है आपके अपने यूटूब चनल साइंस क्लास एंड जी के पर देखो पिसला जो हमारा आप एड़ेस्ट कर लेना आगे से वैसी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अब देखो हमारा यहां पर MCQ नमबर जो फॉर्ट है वो हम यहां पर स्टार्ड कर ले और आज का जो टोपिक रहेगा हमारा यह रहेगा यहां पर किसान आंदोलन ठीके देखो यह ऐसे मैं टोपिक ले परकार से एक बार हम यहां पर MCQ है वो स्टार्ड गरते जैसा कि पहला कि उसना है कि बिजोलिया वर्तमान में किस दिले में इस्तित है तो बिजोलिया वर्तमान में बीलवाडा के अंदर है ठीक है और यहां पर बिजोलिया को जो रियास्तिकाल के अंदर यहां पर उपर मा आप खेत के अंदर यहां पर बीज बोने वाले हो उस बीज को तोल लिया क्या बिलकुल तोले तब उन बीजों की हमारे सामने क्या होगी भीड हो गई बीजों की क्या होगी थी भीड होगी तो बीजों लिया है वो वत्मान के अंदर कहां पर आपके भीलवाडा के अंदर है फिर नेक्स देखो नेक्स्ट है मारे सामने बीजोलीय ठिकाने के जो संस्ता पक नहीं होju आपके असोग परमार है कौने यापे असोग परमार मतलब ऐसे याद दिगरो आपने बीज तोले तो आपके सामने बीजोगकी क्या होगी? भीड होगी अब ये बीज आपके किस ने तुलवाई यहां पे तो ध्यान में रखना जो बीज तुलवाई थे वो आपके राज्तान के CM ने तुलवाई थे यहां पे और CM कोने यहां पे असोग तो असोग परमार हो जाएगा नेक्स्ट यहां पे बीजोलिया आंदोलन है किस वर्ष परारम हुआ था तो अठारा सो संतान में के अंदर यह परारम हुआ था ध्यान में रखना और नेक्स्ट यहां पे बीजोलिया आंदोलन परारम होने के समय बीजोलिया के ठिकानेदार कोन थे अब यह भी बहुत राओ करसंचिंग कौन थे यहां पे राओ क्रसंचिंग नेक्स हमारे सामने क्यों सना है कि विजोल या अंदोलन का आपके पटाक सेफ किसके नहतरतों में हुआ यहां पर तो मानिके लाल वर्मा पटाक सेफ का मतलब उसका उद्गाटन ठीक है और जब भी उद्गाटन तो आपके जो मोतियों की माला होगी उसके हम क्या करेंगे यहां पर मोतियों की माला फेनाएंगे और उसको यहां पर बीच में से कट करेंगे तो आपके पटा सेफ है वो आपकी किस के नहतरतों में हुआ तो मानिक के लाल वर्मा के नहतरतों है नेक्स्ट आपके नान जी और ठाकरी पटेल इसको इंपोर्टेंट करना बहुत बार पूछा जाता है यहां पे कि नान जी और ठाकरी पटेल थे यह किस आंदोलन से समझदी थे यहां पे तो ध्यान में रखना बीजोलिया किसान आंदोलन से समझदी थे तो ध्यान में रखना जो बीज हमने तोले थे वह आपके किसने तोले थे असोग परमार ने तो वीजो की क्या हो गए यहापे बीड हो गए अब वो वीज थे वो सारे के सारे हमने यहापे नाना जी को और जो गाओं के ठाकरते उनको हमने दे दिया था यहापे तो ध्यान में रखना यहापके किस आंदोलन से समधित हो जा वो आपके हस्लिकित पत्र क्या था तो वो आपकी उपरमाल का डंग का नाम से आपके एक पत्र था जिसको गाउंगाउं पहुचाए गया था लोगों के अंदर जागरती फिलाने के लिए नेक्स्ट है हमारे सामने यहां पर क्यों से तो उपरमाल पंच बोड की स्थाफ ना किसने की यहां पर विजय से यह पत्र थिक ने की विशेश्टोर से यहां पर ध्यान में रखना है इसके बार में ठीके नेक्स्ट है आपके सामने की उसन की बिजोलिया अंदलन की परमुक विशेश्टा क्या थी तो यह सारी विशेश्टा आपके यहां पर बिजोलिया अंदलन की थी आप इन विशेश्टाओं को यहां पर पढ़ सकते हो असानी से नेक्स्ट है हमारे सामने पर्सन की विजोलिय ठिकाने के किसानों में ठिकानों की विरुद आंदोलन करने का परुमु कारण क्या था है यहां पे तो देखो यहां पे LLB आपके लगान, लाटा, कुंटा और आपके बेगारी ध्यान में रखने बेगारी का मतलब यहां पे एक तो L का मतलब लगान और लगान का मतलब यहां पे लाटा, लाटा का मतलब जो भी आप दानवा गयरा कारते हो तो वो किसान आपके अंग्रेजो जो पतिक है यह आपके विजोलिया आंदोलन से कब जुड़े थे तो विजोशीम जो पतिक थे यह विजोलिया आंदोलन में ध्यान में रखना 1916 के अंदर जुड़े थे कब जूड़े थे यहाँ पर 1916 नेक्स्ट यहाँ पर उपरमाल पंच बोड का जो गठन है वो गठन कब हुआ था यह important कर लेना यहाँ पर क्यूशन तो उपरमाल पंच बोड का गठन हर्याली आमावसी है 1917 को हुआ था यहाँ पर नेक्स्ट है हमारे सामने यहाँ पर क्यूशन कि विजोलिया ठाकुर प्रत्विशिये द्वारा जनता पर आरोपी तलवार बंदई की लागत क्या थी तो ठिकाने के उत्रादीकारी की ताज पोस्ट पर जनता से वसुला जाने वाला जुकर था वो आपके यहाँ पर तलवार बंदई कर होता था नेक्स्ट हमारे सामने क्यूशन है कि जो आपके विजोलिया है यह आपके विजोलिया किसानों की जो मांगो के ओचिती की जान छेतू नियाई मूर्ती बिंदुलाल बटाचारी आयोकब गठीद क्या गया तो यह अप्रेल उनिस उनिस अब देखो बहुत सार डेट से गलेटेट क्यूशन एक्जाम के अंदर आपके मतलब गलत होने के चांस बनते हैं तो देखो date से related आपके शन से related जितने भी आपके exam के अंदर question पूछ जाते हैं पहली बात तो उनके जो संक्या है वो आपके 2 से 3 संक्या होती है अब आप शन को याद करो चाहिए मत करो वो आपके उपर है अगर याद करना चाहते हैं तो याद कर सकते हो और याद नहीं करो त उनको में याँ पे skip कर रहा हूं ठीक है next एक याँ पर राजस्तान में जो किसान अंदोलन है वो किसान अंदोलन का जनक कोन है अब देखो जो आपके याँ पर विजे होगा उसको याँ पर उठाया जाता है वही तो उपर होता है याँ और वीजे हमेशा किसकी होती है आपके राजस्तान में द्यान में रखना किसानांदौलन का क्या हो जाएगा जनक हो जाएगा नेक्स आपके बेंगू किसानांदौलन का प्रारम हुआ था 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 prior रस्त संधर के अपर हो जाएगा अब यह समझो तक किस से समझी था तो आपके बेंगू किसान आंदोलन से समझी था तो इसके अंदर दो नंबर का जो अप्शन है यह वो करेक्ट हो जाएगा देखो कैसे द्यान में रखा बैसे बोल्चेविक और बैसे आपके बेंगू किसान आंदोलन ठीके देखो यहां प ऐसे आपको याद रखना है थोड़ी गोथ हिंट रहीगी तो आपको एक्जाम पता चल जाएगा किसका ओप्शन यही सही होगा बेंगु के किसानों ने 1921 में किस सिस्तान पर एक्तित होकर ठिकारने की विरूद संगटित होकर अंदोलन करने का निश्चे क्या तो जो मेनाल ह उपर यहां पर second number option correct हो जाएगा ने एक्सट्य आपकी बेंगु किसान अंदोलन का नेतर तो प्रारम में पतिक जी ने किसे सँंपा यहां पर पहले आपकी पतिक ने और उसके बार पतिक जीने किसको सोंपा यहां पर ध्यान में रखना है यहां पर पतिक जीने किसे सुंप रहें वह बुंदी के तक्सिन पर शिबाग के अंदर है तो दो नंबर उप्सन क्या हो जाएगे यहां पर करेंट हो कि इसको इंपोर्टce लगा लेना यहां पर के कि बुंदी के बरण आंदोलन्द की चरम परिनीती 2 अप्रेल 1923 को डाबी में एक एप्रिय गटना के रुप में यह गटना क्या थी यहाँ पे दो किसा नानग बील वे देवलाल गुजर का मारा जाना तो यह डाबी के अंदर हुई थी जिचम यहाँ पे डाबी हत्याकांड के नाम से भी जानते हैं यहाँ पे और यह कहां पे बुंदी में बरड आनदोलन के लिए फिर नेक्स्ट हमारे सामने परसन है यहाँ पे अब डाबी के अंदर जो विक्ति मारे गए थे यहाँ पे उनकी जाहां थे तो बुंदी के सासक ने एक आयोग न्यूक्त क्या उसके सदे से कौन थे तो मारा जाब प्र गटना कहां पे हुई प्रत्वी के उपर हुई और आपको पता भी प्रत्वी के उपर हुई तो भगवान राम आएंगे यहाँ पर गटना के अंदर और राम आएंगे तो लाल हो जाएंगे इस गटना को दे कर कि प्रत्वी के उपर ऐसा भी कुछ होता है कि मनुश्य को मा मारा जाता है यहां पर तो ध्यान में रखना है यहां पर बुंदी है तो बुंदी के जो सासक ने यहां पर आयोका न्यूत किया था इसके जो सदेशियत है यहां पर आपके प्रत्वी राम और लाल से याद रखें प्रत्वी का मतलब महाराजा प्रत्वी है और राम का मतलब यहाँ पर पंडित राम परता और लाल का मतलब बहरो लाल ठीक है अब देखो यह तो हमें यहाँ पर वेक्तियों के नाम याद हो जाए यह डाबी गटना की आपके जांच कैसे याद होगी यहाँ पर इसको याद करने के लिए देखो हमारे पास में यह ट्रिक है यहाँ पर कि डाबी गटना की जांच है तो बुंदी के सा सका अब मालो राम आपके प्रत्वी के उपर आए तो उनको बुंदी के लड्डू खिलाए बस याद हो जाएगा आपको ट्रिक्स और आपने आप ही आपको पता दल जाएगा कि यह एंसर इसका क्या होगा करेक्ट निमूच इसना हत्याकान में 14 मई 1925 को किसके आदे से गोले चलाएगी तो कमांडर छाजू सी मालो वो छजजे पर बैठा था और उसने गोले चलाने का आदेस दे दिया यह चजजा है मालो मकान का इस छजजे के उपर बैठा था और उसने क्या किया यहाँ पर गोले चलाने का आदे दे दिया था और उसके हाथ में क्या था यहां पर निम्बू और चीना था ठीक निम्बू और चीना था मतलब निमू चना और आपके किसने गोली चलाने का देश दिया कमाड़र चाजू सिंग काम पर बेटा था चाजू मतलब चज्जे की उपर बेटा था बस हो जाएगा य यहां पे नेकस्ट है आमारे सामने यहां पर यहीं किए हैं तो यह मैंने कंप्लीट क्यूशन करवा दिया यहां वीडियो कैसे लगे वो कमेंट्स करना इन ट्रिक्स को आप एक दो बार वापिस देख लेना कि आपके माइं के अगर थोड़ा भूद भी हिन्ट रहे जाएगा तो exam के time आप ऐसे person को option देख कर ही सही कर सकते हूँ मिलते हैं आप इस next video के अंदर और next video tricks कर आईगा हमारा